सिविल लाइन में देव भुमी रक्षा मंच उत्राखंड के द्वारा ये हिंदू आक्रोष रेली है अभी तक आप जन आक्रोष रेली आप देखते आ रहे हैं लेकिन यहां पर हिंदू रक्षा रेली है क्यों आप लोग कर रहे हैं यह जिश्प्रकार से यहां के जन परते निदियों ने गौह हत्यारों का संरक्षन किया वह अपने आप में एक शर्मनाक है और इसके विरोध में यह रेली चल रही है इसके लावा आपने भी रिशिकेश की और अन्य जगे की घटना सुनी अन्य भागवा को जूतों की महला पहना कर जो वहां उसका अगनी देहन किया गया वो जो संतों का अपमाना यह तीन विशे हैं और विशेश कर मेरा सवाल यह है कि सरकार तो बाचपा किया बाचपा हिंदू तो की बात करती है हिंदू अखरोश-रली निकालना पड़ रहा है क्योंकि सरकार को भी लगता है कि भीड़ तंतर काम करता है नगीना और धामपूर्चे लोग यहां डीले तब कबुतर उड़ाने के लिए आ जा कार की आक्रोष रेली निकालनी पड़ेगी, आज पर हिंदु तो की बात करती है, कि इसके बावजूद भी आंप लोग को हिंदू आक्रोष रेली निकाला मपड़ रहा है, यह जरूरी यह समय समय पर इंदू चेतना के लिए जिस परकार से बारी लोग आकर के उत्रखंड की आब हो अवाकों खराब करने का पर्यास कर रहे हैं उसमें हम सब लोग एक हैं संग्णतित हैं अपराधी किसी भी धर्म से हो अपराधी को अपराधी मना जाना चाहिए हमारे कहना यह है इसलिए अपराधी के साथ कोई पक्षपात नहीं हो जो फत्यार है जो हिंदु धर्म सस्क्रिटिभी पर प्रार करने वाले लोग है उनको सजा मिलनी चाहिए कटिन से कटिन हमारे यही कहना है जो अक्रोस लेलिए किसी सरकार के खिलाब नहीं है अपर जिले में जितने विदायक है विदायकों का समर्तन उनको पक्ष में मिला उनके न्याय के लिए मिल रहा है आपके साथ कौन है हमार साथ जनता है हिंदु जनता एक जूट है उन्होंने न्याय की बात तो कभी करी नहीं अन्होंने कभी न्याय की बात तो नहीं करना हमारे साथ हिंदु जाक जुका है गुँख त्यारों को सरक्षन देने वालों को माप नहीं किया जाएगा और ऐसे विक्ति को ये बताया जा रहा है कि यह विखती बहुत अच्छा तैराक था और इस तैराक को यह विखती नाच्छा तैराक था क्योंगि गुपने बदला वो विखती टैराक नहीं हो सकता और उस गौहत त्यारों को बचाने के लिए वेसर उन्होंने नियाय की बात नहीं करिए उन्होंने कहा जिस परिवार पर बावन मुगद में उस परिवार पर कारवाई नहीं उन्होंने एक नभी कहा कि जो बावन परिवार पर बावन मुगद में कहा उन्होंने कि इन पर कारवाई हो उन्होंने आप उनका एक विक्तव दे दीजिये उन्होंने बात तो स्विकारी नहीं करेगा प्रशाशन के उपर प्रशाशन की शैली के उपर प्रशाशन के लिए कुछ गलत करेंगे और उन लोग के मांग करेंगे कि हमारी गलत कर रहे हैं उन्हें सजा दी जाए और हमारी हिंदु बहुत बड़ास नहीं किया जाएगा वायाज की तारिक में हमारे सभी हिंदु के भाई बैर और साथ सभी संगठर के लोग सब जाब च मुत्र जिहाद वाले और तुमारे ठूक जिहाद हम बिलकुल सभी सहन करेंगे उत्रा खंड में बिलकुल सहन करेंगे अगर कोई ऐसा करेगा तो हम उसको सजा खुद करेगे जिहाद वाली बात कौन से हगैसम wrench जिहाद जो चला है अभी आपने मसूरी में भी देखा होगा वहाँ पर थूख कर चाहे दे रहे हैं यह देव भूमी उत्रा खंडे यहाँ पर थूख कर चाहे देगा कोई मैं तो उन्स मुसलमानों भाईयों को भी कहना चाहता हूं पड़े लिके इन जिहादियों को अपने आप खुद सबग सिखाना हें इनको यह हर तरीके से जिहाद कर रहे हैं इसमें चाहे दोखो लवरो इंदू को तोड़ने का कारिया कर रहे हैं यह लोग और इनका उद्धे से हैं इनको भारतो फंडिंग हो रहे हैं लेकिन इस पर रोग भी लग रही है पर को सरकार रोगा नहीं लगा पार करण करो पारी पारी वथे पार具 कि इन्हों ने नहीं नहीं के excellency कर लाकर यह बाहर से सताओ के पाराव को सरकार करा है बारत के अंदर को गलत काम हो रहा है सरकार भाजपा कि यह तो आपको सब्सक्राइब बिल्गुल सब्सक्राइब विश्चिल आना पड़ रहा है क्योंकि यह लोग जो जिहाद ही जिलोग है यह हमारे हिंदु तब को नीचा दिखाने का कार्य कर रहे हैं यह बताइए अभी कुछ भाई लोगों से बात हो रही थी अगर अगर इस सरकार में कोई चीज गलत हो रही है किसी ने बोला कि फंडिंग बाहर से आ रही है यह सच बात है बिल्कुल सही बात है और से फंडिंग आ बात होगी ना सरकार का तंत्री तो सारा कुछ आर के तंत्र को जगाने के लिए हिंदू जागरण मंच के तत्वधान में यह कारीकरम आयूजीत हो रहे हैं सरकार जाग रही है कानून लागू हो रहे हैं लव जिहाद का भी कानून हो गया लैंड जिहाद का भी हो गया अचा अभी जिस मामले में आप लोग यह रेली निकाल रहे हैं वो मेंन मामला क्या है जिहादी मानसिक्ता का मामला है जो कि जिहादी मानसिक्ता को उपन हम नहीं होने देंगे वो कुछ जन परती निदी जो जादी मानसिक्ता को बढ़ावा दे रहे हैं यह अंदोलन उसके आकरोश का है कौन लोग है कुछ जन परती निदियों को छोड़ कर बाकी तमाम चाहे कोई भी हो जिनोंने मादोपूर में साब अगीता की वहां कारी करमाउजित के आज जिन लोगोंने वहां दियाम कारेले पर धन्ना दिया ऐसे सब जन परती निदों के विरोद है पर सब्सक्राइब करें Figurezi में जो जिहादियों के परती कारेकर्म हैं की यहादह को उत्राखन में पनप रहें उनके लिए है कारेकर हम हम ने रखा है सरकार के पक्षक्रशंत्य कि पना रहा है जो और त्यार है उसके परीवार पर 22 उसका आप सरक्षन्स कर रहे हैं तो आपकी मान सिक्ता क्या है यह गलत है ना मतलब एक क्रिमनल बावन मुकदमे वाले परिवार को समर्तन कर रहे हैं कि नियाय करो नियाय क्या गोट फुला छोड़ दे जो यह अक्रोश है यह सबसे पूंटा जो संतों का अपमान हुआ है और पिछले कुछ दिनों पहले आपने देखा होगा बंगवे को जलाए गया है यह उसका अक्रोश है उत्रा खंड में संतों का अपमान नहीं साहे जाएगा दूबारे ऐसी को घटना होगी तो हिंदू से जादा संख्यम आके आक्रोश दिखाएंगे अगर कोई पहार के समुधाय आके हमारे संस्कृति को तो पारी की कोशिश कर रहे हैं तो हिंदू भी अब जाग रहा है कि चलिए यह पूरा जो है यह हिंदू आक्रोश रेली है यह जो गाड़िया वह देख रहे हैं कि बारत म बारे हो माम डंस को आज कहां से मत्त्ब शडवार है जिसने जो परतिनी उसको सपोर्ट कर रहे थे और उमेश कुमार और चंदर सेकर रावन इनको सबोट कर रहे थे तो उनके आक रो सक्में हिंदुभाय उन्के एक रेलिर्स का आज आज्यन किया है कि वह सिर्फ एक करते हैं बाजी है फंबें समाल कैसं करते अबी हमारे जुक्त है एक कि चली लेके रोल्ट भर लेकिन उस्कोन दिखाए घूझे कंची उपलेक्स में भी हमने आजे प्रोग्राम नखा कि हम भगवगपान नहीं सहेंगे देखिए भाई पूरा पूरा ये जो है उदर दिखाईए पूरी भीड है सड़क जाम है और खेर ये सब चीजे होती रहती हैं कारकरम होते रहते हैं फिलाल आप लोग क्या कहेंगे इस पूरे रेली खो लेकरके इन लोगोने जो वक्त वे दिये हैं उसे सुनकरके क्या कुछ कहेंगे आप कॉमेंट सेक्ष्ण प्रतिक्रिया दीजिए कौन दोशी है क 것 निर्दोश है कि काम तो निया व्योस्ता का है ? निया व्योस्ता करती रहेगी, गरी जनता का अपना अधिकार है उस अधिकार के तहट जनता अपना सवाल करती जा रही है देखते रहीएगा धनी विज오 ल में टंडॉक's बहूत बहुत शुक्रेथ बदब धन्यवाद.